हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में भी आप टॉप थर्टी क्वेश्चन देखने वाले हो जो कि आपके करंट से है। पिछले छः से आठ महीने के आसपास का जो भी करंट बनता है, जो आपके एग्जाम के व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसे आप पार्ट वाइज देख रहे हो। आज के इस क्लास में जो आप टॉप थर्टी क्वेश्चन देखोगे काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है। देखिए आज का पहला सवाल, हाल ही में किस राज्य में केला महोत्सव का आयोजन किया गया? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, उत्तर प्रदेश में केला महोत्सव का आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा जारी ईज ऑफ लिविंग सूचकांक में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में से किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? फ्रेंड्स, मैंने पिछले वाले क्लास में भी आपको बताया था, जहां भी आपको फर्स्ट हो जाएगा ना, जैसे यहाँ पे प्रथम लिखा हुआ है ना, वो काफ़ी ज़्यादा वीवीआई होता है, तो ध्यान रखिएगा। क्या इसका हो जाएगा सही जवाब? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बेंगलुरु हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मार्क रूटे लगातार चौथी बार किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए? क्या हो जाएगा इसका सही जवाब? ऑप्शन नंबर ए, नीदरलैंड के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2021 में किस देश द्वारा बहुराष्ट्रीय वायुसेना युद्ध अभ्यास डिजर्ट फ्लैग सिक्स का आयोजन किया गया? यूएई के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर भारत के पहले कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना किस राज्य में की जा रही है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा सही जवाब, असम में किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेवी इंस्टीट्यूट द्वारा जारी कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा सही जवाब, छियासीवां स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हाल ही में देश की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनी? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आयशा अजीज बनी है। फ्रेंड्स, पीछे वाले क्लास में मैंने आपको बताया था कि वे कहाँ की हैं, तो जम्मू कश्मीर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। और इस वाले क्लास में आपको नाम बताया जा रहा है कि आयशा अजीज उनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा भूमि से जुड़े विवादों को कम करने के लिए 16 अंकीय यूनिकोड जारी किया गया है? तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विदेशी निवेश को आकर्षित करने के उद्देश्य से हाल ही में किस देश के द्वारा नई नागरिकता नीति लागू की गई?
संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका यहाँ पे बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 100 सालों में दुनिया के सबसे बड़े दानवीर कौन बने? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, जमशेद जी टाटा बने हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा वर्ष 2020 का Hindi word of the year किसे घोषित किया गया? फ्रेंड्स, BPSC के जो मैंने प्रैक्टिस सेट करवाया था उसमें आपको यह क्वेश्चन बताया था और यह आपके करंट से भी रिलेटेड है। 2020 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आत्मनिर्भरता। Next question, Syed Mushtaq Ali T twenty trophy 2020-21 का खिताब किस टीम ने जीता? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, तमिलनाडु ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 में महिला एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नाओमी ओसाका ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2021 में दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा सही जवाब, कर्नाटक में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक ने भारतीय सेना के उपयोग हेतु सोलर हीटेड टेंट का आविष्कार किया है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, सोनम वांगचुक ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पराबैंगनी किरणों से मेट्रो कोच को सैनिटाइज करने वाली भारत की पहली मेट्रो सेवा बनी कौन सी? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा सही जवाब, लखनऊ मेट्रो ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2021 में माइकल सोमारे का निधन हो गया, वह किस देश के पहले प्रधानमंत्री थे? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पपुआ न्यू गिनी के वे पहले प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की मानवाधिकार परिषद की सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय बने, कौन बने? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, अजय मल्होत्रा बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतासी वर्षों के बाद पहली बार फरवरी 2021 में आयोजित, आयोजित होने वाले किस क्रिकेट टूर्नामेंट को बीसीसीआई ने रद्द कर दिया? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, रणजी ट्रॉफी को रद्द कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संस्था के द्वारा 8 से 12 फरवरी 2021 के बीच वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2021 मनाया गया? आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए सही जवाब, आरबीआई के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार किस राज्य में फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की जाएगी?
कर्नाटक में होगा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2021 में किस भारतीय राजनेता को global energy and environmental leadership award से सम्मानित किया गया? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा सही जवाब, नरेंद्र मोदी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जापान। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2021 में भारत में पहला जेंडर पार्क एवं म्यूजियम किस राज्य में स्थापित किया गया? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्द्र भूमि के संरक्षण एवं प्रबंधन के लिए भारत का पहला केंद्र किस शहर में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, चेन्नई में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वन स्कूल वन आईएएस योजना किस राज्य सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, केरल राज्य के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान द्वारा दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर विकसित किया गया है जिसका नाम है फुगाकू। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हरित पहल की शुरुआत की है? ध्यान रखना है कि हरित पहल। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, सऊदी अरब ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली अंतरिक्ष विज्ञान दूरबीन जिसका नाम है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप को विकसित किया है? किसने किया है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, नासा ने किया है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में चुना गया? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, टी रविशंकर को चुना गया है। ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, अभी आपने टॉप थर्टी क्वेश्चन देखा, आशा करता हूँ करंट से आपको टॉप थर्टी क्वेश्चन काफ़ी अच्छे से जानने को मिला होगा। अगर अच्छा लगा होगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बने रहिएगा ABC ACADEMY के साथ, अपना प्यार देते रहिएगा। वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत थैंक्स।